अस्सलाम वालेकुम। New Oxford Modern English Book 2, Unit 12, Peter Rabbit. Words to know. Chamomile tea, ये एक हर्बल टी होती है, गुले बाबूना की चाय। क्यूकम्बर फ्रेम, सब्जियों के बाग में लकड़ी से ऐसा ढांचा तैयार किया जाता है जिससे खीरे, करेले वगैरह के पौधों को सहारा दिया जाता है और ये शीशे से कवर होता है। डोज, दवा की खुराक। ड्रेडफुली, बहुत ज़्यादा। गूसबेरी नेट, ये आंवला या करोंदा एक फल होता है, उसके लिए हिफाजती जाल बनाया होता है, उसे कहते हैं। रेक, अ गार्डन टूल, यानी घास जमा करने का एक आला या पंचशाखा भी कहते हैं इसे। सैंड बैंक, रेत का टीला। सीव, छलनी। Once upon a time there were four little rabbits. Their names were Flopsy, Mopsy, Cottontail and Peter. एक दफ़ा का जिक्र है, चार नन्हे खरगोश थे और उनके ये नाम थे। There, they lived with their mother in a sandbank underneath the root of a very big fir tree. वो अपनी माँ के साथ सरू के एक बहुत बड़े दरख्त के नीचे रेत के टीले पर रहते थे। Now, now my dear, uh, now my dear, said Mrs. Rabbit one morning, I am going to buy some bread. अब मेरे प्यारो, एक रोज़ बेगम खरगोश ने कहा, मैं थोड़ी सी रोटी ख़रीदने जा रही हूँ। You may go into the fields or down the lane, but don't go into Mr. McGregor's garden. तुम खेतों में जा सकते हो या पगडंडी पर कुछ दूर, लेकिन मिस्टर मैकग्रेगर के बाग में मत जाना। ये उनकी मदर उन्हें नसीहत करती है। Flopsy, Mopsy and Cottontail were good little bunnies. ये तीनों अच्छे खरगोश थे। They went down the lane to gather blackberries. वो स्याह बेर या स्याह शहतूत इकट्ठे करने के लिए पगडंडी पर थोड़ा दूर चले गए। But Peter was very naughty. लेकिन पीटर बहुत शरारती था। He ran straight away to Mr. McGregor's garden and squeezed in from under the gate.
वो सीधा मिस्टर मैकग्रेगर के बाग की तरफ भागा और गेट के नीचे से सिमट कर अंदर दाखिल हो गया। First he ate some lettuce and some French beans. पहले उसने थोड़ा सा सलाद पत्ता खाया और फिर ये ग्रीन बीन्स जिन्हें फ्रांसीसी फलियां भी कहते हैं वो खाई। Then he ate some radishes. फिर उसने चंद मूलियाँ खाईं। Then feeling rather sick he went to look for some parsley. फिर वो अपने आप को बीमार महसूस करने लगा तो वो थोड़ी सी ये अजवाइन के पत्ते ढूंढने चल दिया। पार्सले अजवाइन के पौधे के पत्ते होते हैं, सब्ज धनिए जैसे। But round the end of a cucumber frame he met Mr. McGregor. लेकिन खीरों के जो वो फ्रेम नुमा कमरा था उसके दूसरी तरफ उसकी मुलाकात मिस्टर मैकग्रेगर से हो गई। Mr. McGregor was on his hands and knees planting cabbages. Mister McGregor अपने हाथों और पैरों के बल झुककर खेत में बंद गोभियाँ लगा रहे थे। He jumped up, वो उछल कर खड़े हुए, and ran after Peter, waving a rake and calling out, Stop thief. और <clears throat> और एक पंचशाखा ये जो टूल है लहराते हुए और रुको चोर पुकारते हुए पीटर के पीछे भागे। Peter was most dreadfully frightened and rushed all over the garden. Peter बहुत डर गया और पूरे बाग में भागने लगा। He had forgotten the way back to the gate. वो गेट तक वापस जाने का रास्ता भूल गया। He lost one of his shoes in the cabbage bed. बंद गोभी की क्यारी में वो अपना एक जूता गुम कर बैठा। He lost the other shoe amongst the potatoes. दूसरा जूता उसने आलूओं के दरमियान खो दिया। After losing them he ran on four legs and went faster. उन उनसे हाथ धोने के बाद वो चार टांगों पर भागा और ज़्यादा तेज़ हो गया। Unfortunately, he ran into a gooseberry net and got caught by the large buttons on his blue jacket. बदकिस्मती से वो एक हिफाजती जाली से जा टकराया और उसकी नीली जैकेट के बड़े बड़े बटन उसमें फंस गए।
Mr. McGregor came up with a sieve. Mister McGregor एक छलनी लिए आए। He tried hard to put it on top of Peter. उन्होंने उसे पीटर के ऊपर डालने की पूरी कोशिश की, but Peter wriggled out just in time. लेकिन पीटर वहाँ से बल खाकर या मचल कर ऐन वक्त पर निकल गया। He left his jacket behind him. वो अपनी जैकेट पीछे ही छोड़ गया। Peter rushed into the tool shed. Peter ते, तेज़ी से औजारों वाले छप्पर में दाखिल हुआ and jumped into a can और एक डब्बे में कूद गया। It would have been a beautiful thing to hide in. ये छुपने के लिए बहुत अच्छी जगह होती, but it was full of water. लेकिन ये पानी से भरा हुआ था। Mr. McGregor was quite sure that Peter was somewhere in the tool shed. Mister McGregor को पूरा यकीन था कि पीटर औजारों वाले छप्पर में ही कहीं है। Was he hiding underneath the flower pot? क्या वो किसी फूलों वाले फूलों के गमले के नीचे छुपा हुआ है? He began to turn them over one by one. उसने उन्हें एक एक करके उल्टाना शुरू कर दिया। I am going to find you and teach you a lesson, he called out. मैं तुम्हें ढूंढ लूँगा और तुम्हें सबक सिखाऊंगा, उन्होंने आवाज़ लगाई। जस्ट देन, उसी वक्त, पीटर स्नीज्ड कर्टी शू। पीटर को छींक आ गई और ये छींक की साउंड है जैसे कहते हैं आछू। Mr. McGregor chased Peter. Mister McGregor ने पीटर का पीछा किया, बट जस्ट इन टाइम, लेकिन ऐन वक्त पर Peter jumped out of a window. Peter एक खिड़की से बाहर कूद गया। The window was too small for Mr. McGregor and he was tired of running after Peter. खिड़की इतनी छोटी थी कि मिस्टर मैकग्रेगर उसमें से गुजर नहीं सकते थे और वैसे भी वो पीटर के पीछे भाग भाग कर थक चुके थे। He went back to his work. वो वापस अपने काम पर चले गए। Peter ran And ran till he got home. Peter भागता गया यहाँ तक कि वो घर पहुँच गया। He did not stop. वो रुका नहीं। He did not look back. उसने मुड़कर नहीं देखा। When he got home, he was so tired that he flopped down upon the nice soft sand on the floor. जब वो घर पहुँचा तो वो बहुत थक चुका था और फर्श पर पड़ी नर्म नर्म रेत पर ढेर हो गया। He was safe in the rabbit hole. वो अपने घर में, यानी जो खरगोशों का भट था, उनका घर, वहाँ वो महफूज था। Peter was not very well during the evening. शाम के वक्त पीटर की तबीयत ख़राब रही। His mother put him to bed. उसकी अम्मी ने उसे बिस्तर पर लटा दिया। And gave him a dose of chamomile tea. और उसे गुले बाबूना की चाय की एक खुराक दी। Flopsy, Mopsy and Cottontail had bread and milk and blackberries for supper. तो जो फ्लॉपसी, मॉपसी और कॉटन टेल थे, उनको रात के खाने में रोटी, दूध और ये स्याह बेर मिले। They had been good rabbits. वो अच्छे खरगोश बन कर रहे थे, इसलिए उन्हें ये सब चीज़ें मिली। तो ये यूनिट ट्वेल्व फिनिश हो गया। अब हम नेक्स्ट जो यूनिट्स हैं वो इसकी एक्सरसाइज नेक्स्ट वीडियोस में करेंगे। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना और बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलिए और कमेंट्स के ज़रिए अपनी राय का इजहार भी ज़रूर कीजिए। थैंक यू. अल्लाह हाफिज़।